स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो पर। देखिए, इस बार का एमपी बोर्ड एग्जामिनेशन का रिजल्ट 15 से 20 दिन में अनाउंस हो जाएगा एंड 4 से 5 दिन में आपके रिजल्ट की डेट भी अनाउंस कर दी जाएगी एमपी बोर्ड की तरफ से। उसकी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूंगा। पर अभी काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे कि हमारे बोर्ड एग्जामिनेशन का जो रिजल्ट है वो बनाया कैसे जाता है, क्या प्रोसेस होती है, क्योंकि हर एक स्टेट बोर्ड का अपना अपना सिस्टम होता है, एमपी बोर्ड का अपना सिस्टम है एंड आपका जो रिजल्ट के मार्क्स हैं उनको भी दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है एमपी बोर्ड में। फर्स्ट तो वो जो कि आपने थ्योरी एग्जाम दिए हैं वहाँ पर आपके जितने भी मार्क्स आते हैं वो एमपी बोर्ड में भेज दिए जाते हैं। सेकंड मार्क्स होते हैं आपके प्रैक्टिकल्स और प्रोजेक्ट के मार्क्स, जो कि पूरे आपके स्कूल के हाथ में होते हैं, आपके स्कूल से एमपी बोर्ड में भेजे जाते हैं। फिर उन दोनों मार्क्स को कंबाइन करके आपका रिजल्ट बनाया जाता है। पर इसके बीच में काफ़ी सारी प्रोसेस होती है, वही मैं आपको आगे बताऊंगा, क्योंकि काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे कि टॉपर वेरिफिकेशन क्या होता है। कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनकी कॉपी दो बार चेक की जाती है, ये सब क्या होता है, तो पूरी इन्फॉर्मेशन आपको आगे देता हूँ। वीडियो में एंड तक बने रहिए, नए तो सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन आइकन जरूर से ऑन करके रखिएगा। एमपी बोर्ड एग्जामिनेशन की ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपको आगे देता रहूँगा। अब देखिए, अभी आप सभी की बोर्ड एग्जामिनेशन की कॉपीज चेक की जा रही हैं, तो अपन स्टेज वन से ही समझते हैं कि आपका जो रिजल्ट है वो कैसे प्रोसेस किया जाता है, कैसे बनाया जाता है। एंड तक अपन जाएंगे आखिरी स्टेज तक कि आखिर आप अपना जो रिजल्ट है वो कैसे चेक कर पाते हो। तो जो फर्स्ट स्टेज आती है वो मार्क्स फीडिंग की आती है, यानी कि जैसे ही आपकी कॉपी चेक हुई किसी भी सब्जेक्ट की, तो उसके जो मार्क्स है वो एक रिकॉर्ड में फीड किए जाते हैं, यानी कि एंटर किए जाते हैं। अभी ये काम वो टीचर नहीं करते हैं जो कि आपकी बोर्ड एग्जामिनेशन की कॉपी चेक कर रहे हैं। आपकी पूरी एंट्री हाइड कर दी जाती है, उनको ये पता ही नहीं होता है कि ये किस बच्चे की कॉपी है। उनको बस कॉपी चेक करनी होती है, कॉपी चेक करके वो साइड में रख देते हैं। यहाँ से आपकी कॉपी भेजी जाती है डेटा सेंटर पर, वहाँ पर आपके पूरे मार्क्स की एंट्री की जाती है। कैसे की जाती है, तो अभी तक जो कॉपी थी उसके ऊपर एक स्टिकर चिपका हुआ था, उसको रिमूव किया जाता है, आपका रोल नंबर देखा जाता है, आपके उस सब्जेक्ट के मार्क्स देखे जाते हैं, दोनों को ही एक रिकॉर्ड में एंटर किया जाता है। अब यहाँ पर दो तरह से काम हो सकता है, या तो ओएमआर शीट को स्कैन करके आपकी पूरी एंट्री की जाती है, या फिर जो टीचर है वो खुद सारी एंट्री खुद से करते हैं। यहाँ पर क्या होता है, आपकी जो कॉपीज होती है वो उनके पास नहीं होती है, ऊपर का जो आपका एंट्री का पेज होता है, जो ओएमआर शीट का पेज होता है, उसका कटआउट होता है, उसमें से देख के आपकी पूरी एंट्री की जाती है। यानी कि जो मार्क्स एंट्री कर रहा है उसको आपकी कॉपी नहीं दिखाई जाती है एंड जो कॉपी चेक कर रहा है उसको आपकी एंट्री नहीं दिखाई जाती। समझ सकते हैं कि आप कितनी ज़्यादा प्राइवेसी यहाँ पर रखी जाती है। सेकंड स्टेप यहाँ पर आती है, पूरे रिकॉर्ड में आपके मार्क्स एंटर कर दिया आपके रोल नंबर के साथ, वहाँ पर टीचर के सिग्नेचर भी होते हैं कि किस टीचर ने मार्क्स एंटर किए हैं, जिससे कि अगर आप आगे रीचेकिंग वगैरह करवाते हो एंड उस टीचर ने अगर मिस्टेक करी तो उसके ऊपर फाइन वगैरह भी होता है। अब ये हार्ड कॉपी के साथ साथ पूरी एंट्री सॉफ्ट कॉपी पर भी की जाती है। इससे पूरा डेटा एक बार वेरीफाई भी हो जाता है कि सभी बच्चों के नंबर हमने सही चढ़ाए हैं या फिर नहीं चढ़ाए हैं। यहाँ से क्या होता है, एमपी बोर्ड का एक पोर्टल होता है जहाँ पर एमपी बोर्ड में मार्क्स भेजे जाते हैं। अब देखिए, Copy Checking का काम तो काफ़ी डिस्ट्रिक्ट में हो रहा है, सभी जगह एमपी बोर्ड तो जाएगा नहीं कि हमें बच्चों के मार्क्स दे दो, तो एक कॉमन पोर्टल बनाया गया है जो कि जो सेंटर होते हैं जहाँ पर कॉपी चेक हो रही है उनके पास एक आईडी पासवर्ड होता है, उनके पास जिस भी डिस्ट्रिक्ट की कॉपी आई है, जिस भी सेंटर की कॉपी आई है, वो उस अकॉर्डिंग मार्क्स एंटर करते हैं पोर्टल पर। यानी कि एमपी बोर्ड के पास पूरे एमपी से, यानी कि पूरे डिस्ट्रिक्ट से पूरा डेटा आ जाता है। जैसे पूरा डेटा एमपी बोर्ड के पास आता है, यहाँ पर सेकंड स्टेप स्टार्ट होती है। वैसे तो ये हो चुकी है इस बार, क्योंकि इस बार आपके प्रैक्टिकल एग्जाम बोर्ड एग्जामिनेशन के बाद हुए हैं, तो 26 मार्च एंड डेट दी गई थी कि सभी बच्चों के प्रैक्टिकल्स और प्रोजेक्ट के मार्क्स स्कूल से भेजे जाने हैं। तो आप सभी के स्कूल की तरफ से अभी तक आपके मार्क्स भेज दिए गए होंगे। अब प्रैक्टिकल्स आपके कैसे गए, प्रोजेक्ट में आपके कैसे मार्क्स दिए गए, वो तो आप रिजल्ट में ही देख पाओगे। वैसे तो उम्मीद यही रहती है कि आप सभी के स्कूल की तरफ से अच्छे मार्क्स ही भेजे जाते हैं। अब जैसे थ्योरी एग्जाम के मार्क्स आपके भेजे गए हैं, वैसे ही आपके प्रैक्टिकल्स और प्रोजेक्ट के मार्क्स आपके स्कूल की तरफ से भेज दिए जाते हैं। उनके पास भी अपना आईडी पासवर्ड होता है, पोर्टल पर वो मार्क्स अपडेट कर देते हैं। अब एमपी बोर्ड के पास आ गया आपका दोनों तरह का डेटा, यानी कि आपके थ्योरी एग्जाम के मार्क्स भी आ गए, प्रैक्टिकल्स और प्रोजेक्ट के मार्क्स भी आ गए। अब इन दोनों को कंबाइन करके आपका जो रिजल्ट है वो बनाया जाता है। अब यहाँ पर एक बार वेरीफाई किया जाता है कि जो बच्चों के मार्क्स भेजे गए हैं वो सही भेजे गए हैं या फिर नहीं भेजे गए हैं। कोई भी अगर डाउट वगैरह होता है तो एक बार कॉपी में से दोबारा से वेरीफाई करवाया जाता है कि आप सही मार्क्स भेजिए। एंड सारी चीज़ें सही होने पर आपके थ्योरी के मार्क्स और प्रैक्टिकल्स और प्रोजेक्ट के मार्क्स कंबाइन करके आपका जो रिजल्ट है वो प्रोसेस कर दिया जाता है। पूरा आपका जो डेटा है वो सॉफ्ट कॉपी के फॉर्म में स्टोर किया जाता है। देन एमपी बोर्ड की जो Official Website है M P B S C dot N I C, उस पर ही अपडेट किया जाता है। अब एमपी बोर्ड की तरफ से जैसे ही पूरा काम खत्म होता है तो एक ऑफिशियल नोटिस जारी किया जाता है जिसमें कि आपको रिजल्ट की डेट बताई जाती है, टाइम बताया जाता है क्या इस दिन आपका रिजल्ट अनाउंस किया जाएगा। वो जैसे ही नोटिस आएगा उसकी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे दूंगा। अब इसी के बीच कुछ और इंपॉर्टेंट प्रोसेस भी होती है, जैसे कि टॉपर वेरिफिकेशन होता है, मेरिट बनाई जाती है। अब जिन बच्चों के सबसे ज़्यादा परसेंटेज दिखते हैं एमपी बोर्ड को, क्या ये 12th का बच्चा है, इस डिस्ट्रिक्ट से इसका सबसे ज़्यादा परसेंटेज आ रहा है, डेटा तो उनके पास पूरा है ही, बड़े ही आराम से पूरा डेटा कंपेयर हो जाता है। तो जितने भी बच्चे ऐसे हैं जिनके काफ़ी ज़्यादा परसेंटेज आ रहे हैं, जो कि टॉप में आ रहे हैं, मेरिट में आ रहे हैं, तो उनकी यहाँ पर दोबारा से Copy Checking करवाई जाती है एक बार कि इन बच्चों ने सारी चीज़ें सही की हैं या फिर नहीं की हैं। जितने भी टॉपर्स होते हैं उनकी कॉपी दो बार तो चेक होती है। एंड अगर कुछ बच्चों के केसेस में अगर मार्क्स मैच हो रहे हैं कि हाँ दोनों बच्चों के सेम मार्क्स आ रहे हैं, तो उनकी भी कुछ और चीज़ें देखी जाती हैं, जैसे कि एज में कम कौन है, कौन किस स्कूल से, ये सारी चीज़ें भी देखी जाती हैं। उसके बाद ही जो मेरिट है वो बनाई जाती है। मेरिट के बारे में मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि मेरिट क्या होती है, किन बच्चों का नाम उसमें आता है एंड मेरिट में आने के क्या फायदे होते हैं। तो ये जो दो बार Copy Checking होती है या फिर जिन बच्चों का डेटा रीवेरीफाई किया जाता है, दोबारा से मैच किया जाता है कॉपी से कि सही मार्क्स इनके आए हैं या फिर नहीं आए, इसको ही कहते हैं टॉपर वेरिफिकेशन। एंड ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि एमपी बोर्ड को फेयर कॉम्पिटिशन रखना होता है। किसी भी छोटी मोटी गड़बड़ से ऐसा ना हो कि जो बच्चा वाकई डिजर्व करता था वो टॉप कर नहीं पाया हो एंड जो बच्चा डिजर्व नहीं करता था वो टॉप पर आ गया हो। तो ये सारी चीज़ें एमपी बोर्ड को देखनी होती हैं। ये सारी चीज़ जैसे ही वेरीफाई हो जाती है आपका जो रिजल्ट है वो वेबसाइट पर आ जाता है। मेरिट का पूरा पीडीएफ आता है, 10th का एक पीडीएफ सेपरेट आता है, 12th के स्ट्रीम वाइज मेरिट के पीडीएफ आते हैं। ये सारी चीज़ें जैसे ही वेबसाइट पर अपडेट होती हैं वैसे ही आपका जो रिजल्ट है वो पब्लिक कर दिया जाता है, यानी कि अनाउंस कर दिया जाता है। देन आप उसको चेक कर पाते हो। कहाँ पर आपको चेक करना है तो एमपी बोर्ड की जो Official Website है M P B S C dot N I C, उस पर सर्वर एक्टिव हो जाते हैं। अभी तो आप जाके देखोगे तो कुछ भी आपको शो नहीं होगा, पर जैसे ही एमपी बोर्ड की तरफ से सर्वर बना दिए जाएंगे, रिजल्ट अनाउंस कर दिया जाएगा, देन आप वहां से चेक कर पाओगे। तो ये पूरी प्रोसेस मैंने आपको बता दी है कि कैसे क्या आपका रिजल्ट प्रोसेस किया जाता है, कहाँ पर क्या दिक्कतें आती हैं, किन बच्चों की कॉपी दो बार चेक होती है। अभी भी आपको कोई डाउट हो तो कमेंट करके आप पूछ सकते हैं या फिर आप मुझसे इंस्टा पर डीएम करके बात भी कर सकते हैं।